हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी hare Matar Ki Dal बनाने की रेसिपी, जो बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है और आप इसको किसी भी वक्त बना सकते हैं। ये बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाती है। और ये हरे मटर की सब्ज़ी ये सबकी पसंदीदा सब्ज़ी है। इसे हम तरह तरह की सब्जियां बनाते हैं। तो आज हम hare Matar Ki Dal बनाएंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं कि hare Matar Ki Dal बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। hare Matar Ki Dal बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मटर का इस्तेमाल किया है। तो मैंने इसको छील कर इसके दाने को अलग कर लिया है और ये बिल्कुल फ्रेश और ताज़ी मटर का मैंने इस्तेमाल किया है। इससे दाल बनाते हैं तो बहुत ही मीठी और स्वादिष्ट हमारी दाल बनके तैयार होती है। दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज को काट के रखा हुआ है। कुछ साबुत मसाले लिए, एक टीस्पून जीरा और लौंग इलायची और मिर्च और दो दालचीनी का टुकड़ा और दो तेज़पात। यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर को काट के रखा है। अब यहाँ पर तेल गरम कर लेंगे, इसमें खड़े मसाले हम डाल देंगे। थोड़ा सा क्रैकल हो जाएगा तो इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को अच्छी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। प्याज को हमें लाइट पिंक होने तक ही भूनना है। तो यहाँ पर हमारा प्याज लाइट पिंक हो गया है, इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और इसको अच्छी तरीके से हमें दो से तीन मिनट तक भून लेना है ताकि इसका कच्चा स्मेल रिलीज हो जाए। अब यहाँ पर हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, दो टेबल स्पून Garam Masala पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और तीन चार हमने हरा मिर्च का इस्तेमाल किया है और इसको डाल देंगे। इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। हरे मिर्च का इस्तेमाल करने से Matar Ki Dal में एक अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मैंने जो टमाटर काट के रखा हुआ था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छी तरीके से भून लेंगे ताकि हमारा टमाटर सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और ढककर चार से पाँच मिनट तक इसको भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा टमाटर जो है इसमें डाले थे वो सॉफ्ट हो चुका है। इसी पॉइंट पे हमें इसमें नमक ऐड कर देना है और इसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से चला लेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे मटर और मटर डाल के इसको अच्छी तरीके से हमें भून लेना है। मटर ऐड करने के बाद हमें इसे लो मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से भून लेना है ताकि हमारा मटर भी सॉफ्ट हो जाए। इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पर चार कप मैंने इसमें पानी ऐड किया है और इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे और यहाँ पर कुकर का लीड लगा देंगे और चार से पाँच सीटी लगाएंगे ताकि हमारा मटर अच्छी तरीके से गल जाए और सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने चार पाँच सीटी लगा लिया है और सीटी को खुद से रिलीज होने देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा मटर एकदम अच्छी तरीके से गल गया है और इसको हम मथनी से थोड़ा सा मथ लेंगे और इसको अच्छी तरीके से खौला लेंगे। और दाल को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हमें इसमें एक और तड़का लगाएंगे जिससे हमारी ये हरी Matar Ki Dal और भी लजीज हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने प्याज का तड़का लगा दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना लजीज hare Matar Ki Dal हमारी बनके तैयार हुई है।
जब हमें दाल में तड़का लगाना रहता है तो हम देसी घी का इस्तेमाल करते हैं तो हमारी दाल में एक अच्छी और मज़ेदार खुशबू आती है और दाल हमारी एकदम लजीज बनके तैयार होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसे सर्व किया है तो ये बहुत ही शानदार और परफेक्ट हमारी दाल बनके तैयार हुई है। hare Matar Ki Dal बहुत ही टेस्टी बनी है। आप इसे चपाती, रोटी, पराठा, नान किसी भी चीज़ के साथ या फिर पुलाव के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है तो आप अपने घर पे ज़रूर बनाएं, मेहमानों को खिलाएं और मुझे अपना फीडबैक दें कि आपके घर की ये दाल कैसी बनी। तो आप मुझे कमेंट में बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपके पास जल्द पहुंचे। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय बाय।